Hello everyone, welcome back to my channel Education Hub. Today we are going to read and understand Unit 8 lesson name My Silly Sister of NCERT English of class 3rd. Let's start. My silly sister, mother your baby is silly, she is so very childish. तो इस स्टोरी में आपको जो ये लड़का दिख रहा है ये कह रहा है कि मम्मी जो तुम्हारी ये बच्ची है ये बहुत ज़्यादा मूर्ख है और ये बहुत ज़्यादा बचकानी हरकतें करती है। सिली मतलब होता है मूर्ख और चाइल्डिश मतलब बचकानी हरकतें। She doesn't know the difference between the lights in the street and the bright stars. और इसको अंतर भी नहीं पता है स्ट्रीट लाइट में और चमकते हुए तारों में। स्ट्रीट लाइट बोलते हैं जो सड़कों पे जो लाइटें लगी होती हैं उसको, और ब्राइट स्टार्स मतलब चमकते हुए तारे। When we play with pebbles she thinks they are real food. और जब हम कंकड़ों से या पत्थरों से खेलते हैं तो इसे ऐसा लगता है कि ये असली का खाना है। पेबल्स मतलब कंकड़, प्ले मतलब खेलना। She even tries to put them into her mouth. और वो क्या करती है, उन पत्थरों को और कंकड़ों को अपने मुंह में डालने की कोशिश करती है। ट्राई मतलब होता है कोशिश करना। When I open a book before her and ask her to learn her ABC, she tears the pages with her hands and roars with joy at nothing. और जब मैं बुक खोलता हूँ, ओपन मतलब होता है खोलना, बुक मतलब किताब, और जब मैं किताब खोलता हूँ और इससे पूछता हूँ और पढ़ाने की कोशिश करता हूँ एबीसी, तो ये क्या करती है, पेजों को फाड़ देती है अपने हाथों से और बहुत ही ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर हंसने लगती है खुशी के साथ। टीयर्स मतलब होता है फाड़ना, पेजों को जैसे फाड़ देते हैं ना तो उसको कहते हैं फाड़ना। और हैंड मतलब हाथ, रोड्स मतलब दहाड़ना या फिर ज़ोर ज़ोर से खुशी के साथ हंसना। This is your baby way to doing her lesson. क्या यही तरीका है इसको अपने लेसन्स को कंप्लीट करने का? When I shake my head at her her in anger and scold her और call her naughty, she laughs and thinks at great fun. और जब मैं अपना सर गुस्से से हिलाता हूँ तो और इसे डराने की कोशिश करता हूँ तो और इसे जब भी मैं शैतान बोलता हूँ तो ये बहुत ज़्यादा हंसती है। इसे ऐसा लगता है कि कोई मजाक चल रहा है। शेक मतलब होता है हिलाना, एंगर मतलब गुस्सा, स्कोल्ड हर मतलब होता है डराना और नॉटी मतलब शैतान। तो ये जो है जब मैं अपने, तो ये बच्चा कह रहा है कि जब भी मैं अपने गुस्से से इसका सर सर हिलाता हूँ, इसको डराने की कोशिश करता हूँ तो इसे लगता है कि कोई मजाक चल रहा है और वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगती है। Everybody knows that father is away but sometimes I call out father playfully. हाँ, सभी को पता है कि जो फादर हैं, पापा हैं, वो दूर गए हुए हैं, लेकिन कभी-कभी मैं खेल खेल में चिल्लाता हूँ पापा। She looks quickly about her in excitement and thinks that father is near. और तभी वो क्या करती है, बहुत ही क्विकली मतलब बहुत ही जल्दी से एक्साइटमेंट के साथ, बहुत खुशी के साथ इधर उधर देखने लगती है कि पापा कहीं पास में तो नहीं है। नियर मतलब होता है पास, फार मतलब दूर।
Sometimes I hold a class with the donkeys that our washerman brings to carry away with dirty clothes. और कभी कभी क्या करता हूँ मैं क्लास में, मतलब जब ये बच्चा इस लड़की को पढ़ाता है ना, तो वो कभी कभी क्लास में डोंकी लेकर जाता है। डोंकी मतलब गधा। किसके गधे को लेके जाता है? वॉशरमैन के, जो धोबी आते हैं जो इस पर कपड़े रख के, गंदे कपड़े रख के, तो उसकी मैं क्या लेके जाता हूँ, गधे को लेके जाता हूँ। डर्टी क्लोथ्स मतलब गंदे कपड़े, वॉशरमैन मतलब धोबी, डोंकी मतलब गधा। I warn her that I am a school master and that she better not make any noise. और मैं उसको क्या बोलता हूँ कि मैं स्कूल मास्टर हूँ, तो वो बिल्कुल भी कोई शोर नहीं मचाती है। नॉइज़ मतलब शोर। Only then she keeps quiet, और तभी वो बिल्कुल शांत हो जाती है। क्वाइट, क्वाइट मतलब शांत होना। I insist that she should call me dada, और मैं उससे कहता हूँ कि वो मुझे क्या बोले, दादा। Your baby wants to catch the moon, she is really funny. और ये जो आपकी बच्ची है, वो ये जो लड़का है ये बोलता है अपनी मम्मी से कि ये जो आपकी बच्ची है ये किसको पकड़ना चाहती है, मून को। मून मतलब चांद को, कैच मतलब पकड़ना। शी इज़ रियली फनी, ये बहुत ही मज़ेदार है। Mother your baby is silly, she is so very childish. तो फिर ये जो बच्चा ये फिर से कह रहा है कि मम्मी जो आपकी ये जो बच्ची है बहुत ज़्यादा मूर्ख है और ये बहुत ही बचकानी हरकतें करती है। तो बच्चों ये लेसन आप लोग का कंप्लीट होता है। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.